नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं, अगर लग्नेश आपका अष्टम भाव में बैठा हुआ है तो आपको इसके क्या परिणाम मिल सकते हैं। देखिए, जिसका भी फर्स्ट लॉर्ड या लग्नेश अष्टम भाव में होगा, ऐसे जातकों को समझना हर किसी के बस की बात नहीं है। इनको सिर्फ और सिर्फ यही समझ सकते हैं। इनके विचार बहुत ज़्यादा गहन होते हैं। ये जब किसी बात को परखते हैं, किसी बात को जब ये देखते हैं या ये कुछ स्टडी करते हैं, बहुत गहराई से करते हैं और इनका मन बहुत ही ज़्यादा गहरा होता है। इनके पास दिल बहुत बड़ा होता है। कई बार अगर यहाँ पर क्रूर ग्रह हुआ तो ज़्यादा अच्छा रहता है, लेकिन यहाँ पर फिर आपको चोट लगने की संभावनाएं भी बहुत ज़्यादा रहती हैं या स्वास्थ्य संबंधी जो समस्याएं, स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव संबंधी समस्याएं आने की ज़्यादा दिक्कतें रहती हैं। पर यहाँ आपका लग्नेश जब भी अष्टम भाव में बैठता है तो आपको अष्टम भाव पर हमेशा फोकस रखना चाहिए जीवन में। अब लग्नेश का अष्टम में आना यह भी दिखाता है कि जीवन में भी लगातार उतार चढ़ाव आएंगे, संघर्ष भी काफ़ी ज़्यादा आएंगे और जातक विवाह के पश्चात अपने इन-लॉज की तरफ ज़्यादा झुका हुआ रहता है। तो यहाँ पर जातक जब भी लग्नेश उसका अष्टम में आएगा तो उसको पैतृक संपत्ति में ये बहुत बड़ा फ़ायदा दे सकता है, उसको उसके इन-लॉज से बहुत फ़ायदे मिल सकते हैं। इसी तरह से वो अपने फैमिली की तुलना में मैरिज के बाद अपने पार्टनर की जो फैमिली है उसकी तरफ से ज़्यादा उसको सम्मान मिलता है या उसकी तरफ वो झुका हुआ रहता है। अब जब भी किसी का लग्नेश ही अष्टम में बैठा हुआ होगा तो वो अकल्ट में बहुत इंटरेस्ट रखेगा, वो एक बहुत अच्छा साइंटिस्ट हो सकता है, बहुत अच्छा वो रिसर्चर हो सकता है। तो यहाँ आपको ये देखना पड़ेगा कि अब आपका अष्टमेश कैसे स्थिति में है और आपका जो लग्नेश है, आपके लग्नेश के अलावा वो और कौन से भाव का स्वामी वो ग्रह, तो जिस भाव का भी वो स्वामी होगा उसमें उतार चढ़ाव काफ़ी ज़्यादा आएंगे। हालांकि आपको कई बार काफ़ी जल्दी गेन भी होंगे, लेकिन यहाँ पर कई बार जब आपका अशुभ ग्रह बैठा हुआ हो पहले से अष्टम भाव में और वहाँ जाकर आप, आपका अगर लग्नेश बैठ रहा हो तो काफ़ी बार दिक्कतें भी आती हैं, काफ़ी बार परेशानियाँ आती हैं, काफ़ी बार आप समझ नहीं पाते कि आपको अगला स्टेप क्या लेना चाहिए। तो ऐसे जातकों के जीवन में कभी-कभी मानसिक रूप से परेशानी या इनको मानसिक रूप से बर्डन जीवन में आता ही रहता है, पर फिर भी ये कभी-कभी घबराते नहीं है, कभी-कभी ये बहुत अच्छे से काम करते हैं और इनका जीवन काफ़ी तेज़ी से लेकिन आगे बढ़ता है। तो जीवन में जो भी आपके परिवर्तन आएंगे कई बार सकारात्मक होंगे और बहुत अच्छे परिवर्तन होंगे। जीवन में हमेशा एक नवाचार की स्थिति बनी रहेगी, कुछ ना कुछ आपके सामने नया आता ही रहेगा। अब जब लग्नेश आपका अष्टम भाव में बैठ जाता है तो ऐसे जातक बहुत छुपा रुस्तम हो सकते हैं और इनके रिलेशनशिप भी हो सकते हैं किसी दूसरे व्यक्ति से, तो इनका पार्टनर आने के बाद भी इनके रिलेशनशिप बनने के चांसेस बनते हैं और इनका काफ़ी कुछ इनका जीवन की इनकी आदतें छुपी हुई रहती हैं, इनका पूरा जीवन जीने का तरीका छुपा हुआ रहता है, तो काफ़ी कुछ इनके जीवन में होता है। इसी तरह से इनके जीवन में जो कुछ भी होता है, जो कुछ भी हिडन होता है, वो कभी-कभी लोगों के सामने नहीं आ पाता। लेकिन यहाँ पर अगर सूर्य जैसा ग्रह बैठा हुआ होगा या लग्नेश होकर खुद ही सूर्य अष्टम में बैठा हुआ होगा तो फिर आपको वो जो भी आपके जो सेक्रेट चीज़ें हैं, जो आपके राज हैं, वो खुलने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं।
अब लग्नेश किसी का भी अष्टम में बैठ जाता है तो ऐसे जो जातक होते हैं जांच पड़ताल करने में माहिर होते हैं, वो कोई सीक्रेट काम करने में बहुत माहिर होते हैं, वो एक बहुत अच्छे जासूस साबित हो सकते हैं, वो एक बहुत अच्छे राजदूत साबित हो सकते हैं, वो किसी बात को इधर उधर पहुंचाने में माहिर हो सकते हैं। और ऐसे जातक जब अगर आपका लग्नेश अच्छी स्थिति में हो अष्टम में, तो आप जीवन में कितने भी उतार चढ़ाव आए उनको बहुत अच्छे से हैंडल भी कर लेते हो। अब यहाँ से आपका जो लग्नेश है वो सेकंड हाउस को देखता है, तो सेकंड हाउस को देखने से आपको कुछ ना कुछ समस्याएं जरूर रह सकती हैं आपकी आंखों से संबंधित, पर आपको अपना जो मेन जो आपको प्रायोरिटी होती है वो अपना धन, अपनी फैमिली और अपना जो सुख है फैमिली का वो रहता है। और आपके पास प्रॉपर्टी वगैरह है, आपके पास कीमती जो सामान है वो कितना है, इन सब पर आपकी दृष्टि हमेशा रहती है। तो जातक खुद के अलावा अपनी फैमिली की भी उतनी ज़्यादा केयर करता है। और ऐसी स्थिति जब भी आपके लग्नेश की बनती है तो हमेशा आपके जीवन में धन कहीं ना कहीं से आता रहेगा, आपको इनकम कहीं ना कहीं से होती रहेगी। आप अगर कहीं भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो उसको जल्दी आप ना निकालें, उन, उसको आप रिडीम ना करें। इसी तरह से आप कहीं भी कोई काम करते हैं थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए सोचें। तो यहाँ लाइफ में उतार चढ़ाव काफ़ी आते हैं और लग्नेश का अष्टम भाव में बैठना ही ये दिखाता है कि जातक खुद की बातों को तो किसी को दूसरे को ज़्यादा बताता नहीं, बट वो दूसरों की बातों को बहुत जल्दी पहचान लेता है, पकड़ लेता है। तो ऐसे जो जातक होंगे कई बार फ्रॉड पकड़ने में काफ़ी माहिर हो सकते हैं। ये काफ़ी गहन विचारों वाले हो सकते हैं, इनके कुछ विचार ऐसे भी हो सकते हैं जो बिल्कुल दार्शनिक टाइप के हो सकते हैं। समय के साथ साथ ये अपने विचारों में, अपनी सोच में परिवर्तन अवश्य लाते रहते हैं। अगर ऐसा नहीं होता तो फिर आपका जीवन बहुत तेज़ी से आगे नहीं बढ़ता, आपको जीवन जीने में काफ़ी परेशानियां हो सकती हैं। अब लग्नेश किसी का भी अष्टम में बैठा हुआ है तो उसको अचानक कोई ना कोई समस्या आ ही जाएगी जीवन में कभी ना कभी। तो ऐसी जो दिक्कतें हैं, ऐसी जो समस्याएं हैं, उनसे आपको सावधानी जरूर रखनी चाहिए और हमेशा एक पूर्व तैयारी आपको करके चलना चाहिए किसी भी प्रकार की समस्या के लिए। अब जिनका भी लग्नेश अष्टम में बैठा हुआ होगा उनका मन कई बार बहुत ज़्यादा गंभीर नहीं होगा, मन उनका थोड़ा पीड़ित हो सकता है। तो ऐसे में आप अपने चंद्रमा को मजबूत कर सकते हैं। आप अपने लग्नेश को ज़्यादा मजबूत करते हैं तो फिर आपका वो उतार चढ़ाव काफ़ी ज़्यादा देगा। अब आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका लग्नेश क्रूर ग्रह है या फिर शुभ ग्रह है। अगर शुक्र जैसा ग्रह है तो काफ़ी कुछ बदलता है, बुध जैसा ग्रह है तो अलग-अलग सभी प्रकार से आपको जो रिजल्ट है मिलते हैं प्रत्येक ग्रह के अकॉर्डिंग, वो आपको अपने चार्ट से ही विचार करने चाहिए। अब लग्नेश का अष्टम में जाना ये दिखाता है कि जातक कुछ इस प्रकार की फिल्में देखने में रुचि रख सकता है, जासूसी फिल्में या बहुत कुछ जिन फिल्मों में हिडन होता है। और इसी तरह से ऐसे जातकों की कुछ समस्याएं हो सकती हैं, उनके कुछ मेंटल इश्यू हो सकते हैं, उनकी सेहत से जुड़े हुए कुछ इश्यू हो सकते हैं, तो उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल हमेशा ही रखना चाहिए।
ऐसे जातकों के कई बार छोटी मोटी चोट लगने के चांसेस भी बने ही रहते हैं। और अगर आपका अष्टम भाव में कोई क्रूर ग्रह बैठ गया, कोई बहुत ऐसा ग्रह बैठ गया जैसे मंगल है या सूर्य है, तो आपके एक्सीडेंट होने की संभावनाएं भी बहुत ज़्यादा बनती है। जब आप बीमार होते हैं तो आप बहुत अचानक से बीमार पड़ जाते हैं और कई बार आप ठीक नहीं होते, आप रिकवर नहीं करते जल्दी से, तो ये समस्याएं भी आती हैं। अब जब आपका जो लग्नेश अष्टम भाव में बैठते हैं तो आपकी मृत्यु बहुत अचानक होने के चांसेस बनते हैं, किसी आपकी हिडन प्लेस पे मृत्यु होने के चांसेस बनते हैं और कुछ आपके इसी प्रकार की प्रवृत्तियां रहती हैं आपके मन की भी। तो इस प्रकार के कुछ रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं जब भी लग्नेश अष्टम में बैठा हुआ होगा।